हलो एब्लीवान वैलकम इमेलत आ यूटूब चैनल तो फ्रेंट्स अले देखते हैं आज़के वीडियो में यूप्पी अंगल्माडी इंकुरुट्मेंट 2024 के बारे में यूपी अंगलवाडी में जो भरती जारी हुई है उसके बारे में सारी information हम इस वीडियो में बताने वाले हैं तो इस recruitment से जुड़ी सारी information जानने के लिए हमारा ये वीडियो पूरा देखिएगा ताकि आपको सारी information मिल जाए और आपको इस recruitment को लेकर कोई भी doubt न रहे इस recruitment के लिए 23,753 position के लिए ये recruitment जारी की गई है यानि इस recruitment के द्वारा 23,753 candidates को सिलेक्ट किया जाना है तो चलिए friends शुरू करते हैं आज का ये वीडियो यूपी अंगलवाडी भरती 2024 बालविका सेवा परिक्षा पुष्टा हार विभाग उत्तर प्रदेश भरती बोर ने यूपी अंगलवाडी भरती का नोटिफिकेशन जारी किया है इन यूपी अंगलवाडी नई भरती 2024 में सेवा करने के इच्छूक व्यक्तियों के लिए एक भरती अभ्यान के लिए नमिंतम अतिसुचना जारी की गई है इस भरती का अभ्यान का उत्देश महिला नोकरियों के पदों को भरना है यानि इस रिक्रूट्मेंट द्वारा महिलाओं की पोजिशन्स को भरने वाले हैं और उत्तर प्रदेश यूपी अंगर्माडी अधिसुचना यानि नोटिफिकेशन दोहजार चोबिस 21 मार्च दोहजार चोबिस को जारी की गई है भरती बोर्ण ने बालवी का सेवा परिक्षा पुष्टाहर विभाग उत्तर प्रदेश में कुल 23,753 रिक्तियों को भनने के लिए आवेदन मांगे हैं यानि फ्रेंड्स इस रिक्रूट्मेंट के लिए 23,753 पोजिशन रखी गई है तो इसके लिए 23,753 महिला कैंडिडेट्स का सिलेक्षन होना है शेड्यूल के अनुसार उमीदवार यानि एप्लिगन ओफिशल वेबसाइट के माध्यम से अपना एप्लिकेशन फोम अप्लाई कर सकते हैं पात्रता, आवेदन, शुर्क, वेतन, अंतिन्तिती और अन्य जानकारी के लिए हमारा ये वीडियो ध्यान से देखिएगा ताकि आपको सारी इंफुमेशन मिल सके तो फ्रेंड्स जानते हैं इस रिक्रूट्मेंट के ओवर्विव के बारे में तो इस रिक्रूट्मेंट के भरती का संगठन है बाल विकास सिवा परिक्षा पुष्टाहार वी आई वी भाग उत्तर प्रदेश इसके पोस्ट का नाम है यूपी आंगणवाडी भरती दो हजार चौबिस इसके लिए टोटल 23,753 पोजिशन्स रखी गई है आवेदन करने की तिथी अंतीम तिथी जीलावार रखी गई है यानि यूपी में जो जितने भी जीले है उन जीलों का अलग-अलग रिक्रूट्मेंट के लिए अंतीम तिथी रखी गई है यानि लाश्ट डेट जीलावार के लिए अलग-अलग रखी गई है आवेदन का तरीका online रखा गया है यानि application form apply करने का mode online है इस recruitment के लिए salary देखे तो जो applicants महिला परिवेक्षक यानि महिला supervisor के लिए select होंगे उनकी salary 20,000 रुपए होंगी वहीं आंगणवारी कार्य करता के position के लिए जो candidate select होंगे उनकी salary 7,500 पर मन्त रहेगी साथ ही मीनी आंगणवारी कार्य करता के लिए जो applicant select होंगे उनकी salary 6,000 पर मन्त होगी और आंगणवारी सहाई का की position में जो candidate select होंगे उनकी salary 3,750 रुपीज पर मन्त रहेगी इस recruitment के नौकरी करने का स्थान उत्तर प्रदेश में है यानि ये recruitment उत्तर प्रदेश में ही जारी की गई है इस recruitment के जो official website है वो है up आंगणवारी भर्ती.in recruitment की महत्वकोन date तिथिया के बारे में जाने यानि important dates कौन सी है उसके बारे में जाने तो notification जारी होने की date 21st March 2024 रखी गई है वही registration start होने की तिथी यानि application form apply करने की तिथी जीलावार यानि जीले के यूपी में जितने भी जीले है उनके अलग-अलग date रखी गई है लास्ट डेट पी जीलावार है यानि हर जीले के लिए अलग-अलग last date रखी गई है अब recruitment की आवेदन शुल्क के बारे में जानते हैं यानि कि इस recruitment के लिए application fees क्या रखी गई है उसके बारे में जाने तो general category के candidates के लिए OBC, EWS, SC, ST सभी category के लिए कोई भी application fees नहीं रखा गया है यानि कि इस recruitment के लिए application fees बिल्कुल नीशुल्क रखा गया है इसमें किसी भी category से बिलोंग करने वाले कोई भी candidate को कोई भी application fees नहीं पेकननी रहेगी recruitment की age limit देखे कि इस recruitment के लिए IOC कितने निधारित की गई है उसके बारे में तो इस recruitment के लिए minimum age limit 18 years रखी गई है और maximum age limit 35 years रखी गई है तो जो भी applicant 18 से 35 years तक की age रखते है वो सब भी इसके लिए apply कर सकते है आरक्षी तवर्गों को जो सरकारी नियम अनुसार age limit में छुट छाट दी जाती है वो भी उन्हें दी जाएगी चलिए friends अब recruitment की educational qualification देखते हैं तो इस recruitment के लिए educational qualification अलग-अलग पद के लिए अलग-अलग रखी गई है अंगरवारी सहाई का की जो position है उसके लिए 12th past section के योगिता रखी गई है अंगरवारी परियविक्षक यानि अंगरवारी supervisor की जो position है उसके लिए किसी भी stream में graduation की degree होना अनिवारिय है candidate gram, word, नियाय पंचायत का निवासी होना चाहिए ये qualification अगर candidates के पास है तो ही वो apply कर सकते है अब देखते हैं recruitment की selection process क्या है यानि की candidates का chain कैसे होने वाला है candidates को इस recruitment पे select कैसे किया जाना है तो इस recruitment के लिए सबसे पहले एक merit सुची जारी की जाएगी यानि की merit list बहार आएगी फिर जो candidates merit list के द्वारा select होंगे उनका document verification होगा और फिर उनका medical examination होगा और उसके आधार पर उन्हें select किया जाएगा अब देखते हैं friends recruitment की application process के बारे में यानि इस recruitment के लिए आवेदन कैसे करना है application form कैसे apply करना है तो UP अंगरमारी recruitment 2024 के लिए जिन candidates को नहीं पता है कि online application form कैसे apply करना है तो वो हमारे बताई ये steps को follow करके अपना application form easily apply कर सकते है तो सबसे पहले candidate को UP अंगरमारी की जो official website है उस पर जाना होगा वो official website है up अंगरमारी भरती.in उस website पर जाकर उनको UP अंगरमारी online form 2024 की link दी होई होगी उस पर click कर लेना है फिर UP अंगरमारी registration form open होगा उसे अच्छे से सही सही भर लेना है registration form भरने के बाद वहाँ पर आपके पास important documents मांगी गए होगे कुछ वो documents आपको upload कर देने है और इसमें application fees पे करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि इसमें कोई भी application fees नहीं रखी गई है last में इस recruitment के लिए जो आपने ये application form भरा registration form भरा इसे submit करने से पहले इस application form की आपको इस print out निकाल कर अपने pass रख लेनी है ताकि in future आपको वो कामा सके और फिर आपको last में इस recruitment को सब्मेट कर देना है रिकूट्मेंट की official website की link देखे तो इस recruitment की official website है www.up.angamari.in इस website पर जाकर आप इस recruitment से जुड़ी सारी information जान सकते है recruitment की official notification देख सकते है और इस recruitment के लिए online apply भी कर सकते है अब देखते हैं recruitment की official notification इस notification के आधार पर हमने ये वीडियो में सारी information बताई है तो आपको एक बार अच्छे से notification भी चेक कर लेनी है ताकि आपको सारे doubts clear हो जाए तो friends आज के वीडियो में बस इतना ही आगी ऐसी ही recruitment के बारे में जानने के लिए ऐसी ही job requirements के बारे में जानने के लिए जुड़े रहे हमारे channel से I hope आपको हमारे वीडियो पसंद आया होगा और हमारी बताईए information आपको helpful रही होगी thank you for watching stay tuned for more videos thank you